हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ मीना सिंह, मेरे डिलीशियस food में आपका बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ नारियल का कोफ्ता, जो कि बहुत ही टेस्टी लगेगा फ्रेंड्स। एकदम नारियल का कोफ्ता जो है एकदम मलाई कोफ्ता जैसे लगेगा, बहुत टेस्टी खाने में लगेगा। मैं एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल बनाऊँगी फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स चलिए फ्रेंड्स हम नारियल का कोफ्ता बनाना शुरू करते हैं। तो नारियल का कोफ्ता बनाने के लिए पहले हमको मसाला तैयार करेंगे। तो मसाला तैयार करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ मैंने दो प्याज है बड़े साइज़ का था, जिसको मैंने मोटे मोटे स्लाइस कर लिया है। और यहाँ मैं ले ली हूँ फ्रेंड्स तीन टमाटर, जिसको मैंने चॉप कर लिया है। और यहाँ मैं ले ली हूँ फ्रेंड्स अदरक और हरी मिर्च है, जिसको मैंने कट कर लिया है, मैं इनको उसमें डालूँगी। और यहाँ मैं पंद्रह काजू है और यहाँ कुछ खड़ा मसाला है फ्रेंड्स। यहाँ मैं एक चम्मच जीरा ले ली हूँ, बड़ी इलायची है एक, दो छोटी इलायची और एक दालचीनी और एक स्टार फूल है। और यहाँ मैं लवंग तीन चार ले ली हूँ और काली मिर्च, सफ़ेद वाली जो मिर्च होती है फ्रेंड्स वो ले ली हूँ। और ये मैं खड़े मसाले इसमें उपयोग करूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स हम आगे का पहले प्रोसेस करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ मैंने पैन रख दिया है और पैन में पहले हम इन मसालों को फ्राई करेंगे। तो यहाँ मैं एक चम्मच के करीब मैं ऑयल डालती हूँ, ज़्यादा नहीं डालूँगी फ्रेंड्स। तो यहाँ मैं एक चम्मच ऑयल डाल दी हूँ। और फ्रेंड्स इसमें डालूँगी मैं जीरा और जो मैं खड़ा मसाला ली हूँ फ्रेंड्स, उसमें जो बड़ी इलायची है छोटी इलायची है उसको थोड़ा सा मैंने खलबट्टे में इसको कूट दी थी फ्रेंड्स, ताकि इसका अच्छे से फ्लेवर आ जाए ऑयल में। और मैं दो इलायची जो हरी इलायची है, दालचीनी, सब मसाले खड़े मसाले इसमें ऐड कर दूँगी फ्रेंड्स। और खड़े मसाले ऐड करने के बाद थोड़ा सा हम इसको फ्राई कर लेते हैं ताकि इसका ऑयल में अच्छे से फ्लेवर आ जाए। और इसको चला लेते हैं फ्रेंड्स। और इसमें डालेंगे फ्रेंड्स जो मैं चॉप की हूँ जो है प्याज है और टमाटर है, इसमें ऐड करेंगे। और यहाँ मैं जो है टमाटर और प्याज और फ्रेंड्स हरी मिर्च और जो अदरक है, सब सब सामग्रियों को मैं एक साथ ही इसमें डाल देंगे पहले। तो यहाँ मैं फ्रेंड्स सारे जो है हमारे इंग्रेडिएंट है जो पेस्ट बनाने के लिए मसाले का, इसमें मैं ऐड कर दी हूँ और इसको हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ इसको हम चला लेते हैं अच्छे से फ्रेंड्स। और इसको हम अच्छे से चलाने के बाद इसमें कुछ और ऐड करेंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ पर अब हम इसे अच्छे से चला लेते हैं। चलाने के बाद फ्रेंड्स मैं इसमें डालूँगी, तो यहाँ मैं हल्दी पाउडर ले ली हूँ फ्रेंड्स और इसमें थोड़ा सा मैं हल्दी पाउडर डाल दूँगी, थोड़ा सा नमक डाल दूँगी फ्रेंड्स, ताकि जो मसाले हैं अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फ्रेंड्स इसमें हम कुक करेंगे अच्छे से ताकि जो है मसाले हमारा सॉफ्ट हो जाए। तो इसमें थोड़ा सा मैं डाल दूँगी, एक काजू है दस पंद्रह ली हूँ, इसमें भी इसको डाल देंगे ताकि अच्छे से कुक हो जाए।
तो ये हमारा दस पंद्रह काजू है, पंद्रह काजू कम से कम है फ्रेंड्स, ताकि इससे ग्रेवी जो है ना बहुत ही रिच बनेगी और बहुत ही टेस्टी बनेगी। और फ्रेंड्स थोड़ा सा हम पानी डाल करके इसको हम लो मीडियम फ्लेम पर इसको अच्छे से सॉफ्ट होने तक इसको हम ढक करके इसको सॉफ्ट होने तक इसको हम कुक करेंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इसको हम कवर कर देते हैं और आगे का प्रोसेस करते हैं फ्रेंड्स, जो कि मैं कोफ्ता बनाने के लिए तैयारी कर रही हूँ। तो यहाँ मैंने नारियल ले लिया है फ्रेंड्स, ये कच्चा वाला नारियल है जिसे इस कोफ्ता बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। तो पहले हम इसके छिलके को, जो साइड सा छिलका है ना, इसको रिमूव कर देंगे। और कोई ज़रूरी नहीं है इसका आप नहीं रिमूव करेंगे तभी बहुत अच्छा आपका जो है बनेगा कोफ्ता, लेकिन मैं इसको रिमूव कर दे रही हूँ। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, इसी तरह हम सारे छिलके को जो है रिमूव कर देंगे। तो यहाँ मैं इसको रिमूव कर देती हूँ पहले। तो यहाँ आप देख सकते हो फ्रेंड्स, इसी तरह मैं सारे छिलके को रिमूव कर दूँगी और फिर इसको कट कर लेंगे पतले पतले स्लाइस में। तो पहले हम इसलिए सारे छिलके को रिमूव कर दिया है फ्रेंड्स। रिमूव करने के बाद यहाँ देख सकते हो, यहाँ सारे हमारा छिलके निकल गए हैं, इसको साइड में कर लेंगे। और फ्रेंड्स इसको पतले पतले स्लाइस में कट कर लिए। कट करने के बाद मैं इसको पीस लूँगी, क्योंकि मोटा है फ्रेंड्स तो थोड़ा पतला पतला कट कर ली हूँ, मैं दिखाई नहीं हूँ। थोड़ा पतला पतला कट करके एक चम्मच पानी डालूँगी, बहुत ज़्यादा पानी हमको नहीं डालना है फ्रेंड्स। तो यहाँ एक या डेढ़ चम्मच आप पानी डाल सकते हो। तो यहाँ मैं डेढ़ चम्मच के करीब पानी डाल दी हूँ फ्रेंड्स, और इसको हम फाइन इसको पीस लेंगे अच्छे से। तो यहाँ मैंने इसको पीस रही हूँ पहले, तो आगे इसका और भी देख लेते हैं, मसाला भी देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ मसाला जो है मेरा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, तो इसको भी हम निकाल देते हैं ताकि ये भी ठंडा हो जाएगा तो साथ ही में हम पीस लेंगे। तो इसको भी हम किसी बर्तन में निकाल देते हैं ताकि जो मसाला मेरा है वो भी ठंडा हो जाए। तो इसको हम एक प्लेट ले लिए हैं फ्रेंड्स और उसमें हम निकाल देते हैं। तो यहाँ हम मसाले को निकाल करके ठंडा कर लेते हैं, तब तक हम नारियल को भी पीस लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो यहाँ मैंने बहुत अच्छे से नारियल का जो इसको अच्छे से पीस लिया है। और फ्रेंड्स इसमें अगर एक आध टुकड़ा रह जाए तो उसको कट भी कर सकते हैं, कट करके पतले पतले एकदम डाल सकते हैं फ्रेंड्स, कोई दिक्कत नहीं होगा कोफ्ता बनाने में। लेकिन मेरा तो बहुत अच्छे से फाइन पीस गया था, आप देख सकते हो बहुत अच्छे से पिसा गया है। तो फ्रेंड्स हम मसाले को भी देख लेते हैं। यहाँ मसाला भी मेरा ठंडा हो गया, इसको भी हम जो है दालचीनी और स्टार फूल जो है ना इसको हम निकाल दिए हैं। बाद में जब ग्रेवी बनाएंगे फ्रेंड्स तो उसमें ऐड कर देंगे और इसको हम पीस लेते हैं तब तक। तो यहाँ बड़ा वाला हम जार ले लिए हैं फ्रेंड्स, और जार में जो है सारे मसाले को हम डाल देंगे और डाल करके खूब अच्छा सा फाइन पेस्ट इसका बना लेंगे। तो यहाँ मैंने सारे जो है टमाटर और जो सारे इंग्रेडिएंट जो मसाले हम बनाए कुक किए थे उसको डाल करके इसको हम फाइन अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे।
तो यहाँ हम इसको पेस्ट बना लेते हैं और फ्रेंड्स पेस्ट बनाकर आप लोगों को दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ मैंने बहुत अच्छे से फाइन पेस्ट बना लिया, आप देख सकते हो इसका कलर कितना, टेक्सचर कितना अच्छा आया है फ्रेंड्स। तो इसको हम साइड में करते हैं, तब तक हम पकौड़े बनाने की तैयारी कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो हम यहाँ दो आलू जो बॉयल किया हुआ लिए हैं फ्रेंड्स, इसको हम ग्रेटर, छोटे वाला जो ग्रेटर नहीं होता है उससे हम ग्रेट कर लेंगे। तो दोनों आलू को हम इसमें ग्रेट कर लेते हैं। तो अब आगे का जो इंग्रेडिएंट है वो डालेंगे। तो हमने यहाँ दो आलू है जिसको मैंने नारियल में ग्रेट कर लिया है और इसमें डालेंगे फ्रेंड्स इसको तीन चम्मच हम डालेंगे बेसन चना का, बहुत ज़्यादा हम नहीं डालेंगे। और बाद में कुछ ऐसा लगेगा तो कि गीला है तो हम डाल सकते हैं इसको थोड़ा सा। और यहाँ मैं एक चम्मच भर के चावल का आटा ली हूँ, जिससे कि फ्रेंड्स आपका जो है कोफ्ता ना बहुत ही कुरकुरा, बहुत ही टेस्टी बनेगा और ऊपर से कुरकुरा और अंदर से सॉफ्ट बनेगा फ्रेंड्स। यहाँ मैंने एक चम्मच भर के धनिया पाउडर ले लिया है और फ्रेंड्स मैं डाल रही हूँ इसमें जो है लाल मिर्च पाउडर। तो फिर एक इसके बाद हम डालेंगे, यहाँ मैं तीन हरी मिर्च डाल रही हूँ फ्रेंड्स, आप जैसा तीखा खाते हो। थोड़ा सा मैं हल्दी पाउडर डाल रही हूँ फ्रेंड्स और यहाँ टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल रही हूँ। और फ्रेंड्स इसमें अमचूर पाउडर डालूँगी जिससे इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा और बहुत ही टेस्टी कोफ्ता लगेगा फ्रेंड्स। और यहाँ मैं अदरक जो है ग्रेट कर ली हूँ, अदरक और लहसुन है थोड़ा सा हमें ग्रेट कर ली हूँ इसमें टेस्ट मतलब चटपटा बनाने के लिए फ्रेंड्स। और इन सभी को फ्रेंड्स, और इसमें अगर आपके पास, मेरे पास अवेलेबल नहीं था धनिया की पत्ती तो मैंने नहीं डाला, आपके पास अगर हो तो इसमें धनिया की पत्ती भी डाल दीजिएगा, बहुत टेस्टी लगेगा। और फिर से इन सभी सामानों को मैंने अच्छे से इंग्रेडिएंट, जो भी इंग्रेडिएंट है मैं सभी को अच्छे से मिक्स कर दिया है फ्रेंड्स। और यहाँ देख सकते हो अच्छे से कोफ्ता बन जाएगा। इसमें अब बेसन की ज़रूरत नहीं है, तो मैं तीन चम्मच इसमें बेसन और एक चम्मच चावल का आटा डाल दी थी फ्रेंड्स। और आप देख सकते हो और अच्छे से जो है, और हाथ में तेल लगा करके फ्रेंड्स जो है कोफ्ता थोड़ा चिकना और अच्छा बनेगा। इससे मैं हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगा ली और इसको गोल गोल लड्डू जैसा बना करके आप फ्रेंड्स इसमें को थोड़ा सा हम बेसन रखें ना, इसमें थोड़ा सा ऊपर से कोटिंग कर देंगे ताकि छानने में अच्छा रहेगा। तो यहाँ हम बेसन रखें, बेसन में इसी तरह कोफ्ता बना करके और हम इसको कोट कर देंगे बेसन से। और अगर आपके पास बेसन कम हो चाहे नहीं हो तो आप इसमें इसको कॉर्न फ्लोर से भी कर सकते हैं कोटिंग, उससे भी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ मैंने सारे जो है कोफ्ता बना लिया है और बना करके मैं तैयार कर ली हूँ। और फिर फ्रेंड्स यहाँ मैंने पैन को रख करके ऑयल को भी गर्म कर लिया है फ्रेंड्स, और ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। इसके बाद फ्रेंड्स मैं इसको लो मीडियम पर कर दी हूँ ताकि लो मीडियम पर ही कोफ्ते डालेंगे तो सही रहेगा। तो इस पर मैं जितना हो सकेगा उतना मैं कोफ्ता इसमें ऐड करके हम छानेंगे। तो यहाँ मैंने पाँच कोफ्ता डाले हैं। पहले फ्रेंड्स इसको पाँच कोफ्ता डाल करके इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो हल्का हल्का ऊपर से हम तेल डाल रहे हैं और डालने के बाद इसको हल्का हल्का नीचे से हम जो है चिपके ना इसको हम हटा देंगे, चला देंगे इसको। और यहाँ हमरा देख सकते हो फ्रेंड्स इतना अच्छा से कोफ्ता बन रहा है, बहुत ही टेस्टी। और फ्रेंड्स इसको हल्के हाथे से इसको हिलाइएगा क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट है, टूट सकता है। तो इन सब बातों का ध्यान दीजिएगा। तो फ्रेंड्स हम इसको गोल्डन ब्राउन होने तक इसको सेकेंगे, हल्का हाथों से हिलाते हुए इसको हम गोल्डन ब्राउन तक सेकेंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ मेरा कोफ्ता जो है बहुत अच्छे से सीख गया है, गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो इन सब कोफ्तों को हम निकाल लेते हैं। और आप देख सकते हो फ्रेंड्स कितना अच्छा कलर आया है, बहुत ही टेम्पटिंग लग रहा है कोफ्ता। तो हम दूसरे बैच का इसको निकाल करके हम दूसरे बैच को छानेंगे। तो <clears throat> फ्रेंड्स दूसरा बैच भी इसमें हम ऐड कर देंगे अब ऑयल में। और यहाँ मैंने डाल दी थी फ्रेंड्स। और यहाँ मेरा इसको भी हल्का हाथे से इसको हिलाते हुए हम इन सब कोफ्तों को अच्छे से सेक लेंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ हमने इसको धीरे धीरे हिलाते हुए अच्छे से हम कोफ्तों को सेक लेंगे। तो यहाँ ये भी कोफ्ता मेरा जो है अच्छे से जो है गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो फ्रेंड्स इसको भी हम बाहर निकाल लेंगे। और बाहर निकालने के बाद इसका फ्रेंड्स ये इसको प्ले उसी सर्विंग प्लेट में जिसमें निकाली थी उसी में निकाल लेंगे। तो यहाँ मेरा कोफ्ता फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी और बहुत ही कुरकुरा कोफ्ता बना हुआ है। तो फ्रेंड्स इसको हम आपको दिखाते हैं कितना अच्छा और कितना कुरकुरा बना हुआ है।
आप देख सकते हो फ्रेंड्स कितना कुरकुरा बना हुआ है, बहुत ही अच्छा बना हुआ है। तो चलिए।
तो फ्रेंड्स यहाँ मेरा कोफ्ता जो है बहुत ही टेस्टी और बहुत ही सॉफ्ट और कुरकुरा बना हुआ है। तो यहाँ हम ग्रेवी बनाने की तैयारी करेंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ मैंने पैन को उसी पैन को मैं ऑयल जो ज़्यादा था उसको मैंने निकाल दिया है और जितना मैं मतलब सब्ज़ी बनाना है हमको ग्रेवी भी तैयार करना है उतना ऑयल मैंने इसमें ले लिया है। और फ्रेंड्स इसमें हम लो मीडियम फ्लेम पर मसालों को ऐड करेंगे। तो बहुत ज़्यादा मसाला हम नहीं ऐड करेंगे क्योंकि उसमें गरम मसाला भी मैं डाली थी। तो वहाँ एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आ, हल्दी डालेंगे फ्रेंड्स। इन सभी मसालों को हम अच्छे से भून लेते हैं। भूनने के बाद जो मैं पीसी थी मसाला फ्रेंड्स तो उस मसालों को इसमें डाल देंगे। जो जार में मैं रखी पीसी थी मसाला और इसी जार में मैं मेरा मसाला था उसी में थोड़ा सा पानी डाल करके मैंने इसमें डाल दिया है फ्रेंड्स। इसको हम कम से कम तीन चार मिनट तक इसको हम अच्छे से भून लेते हैं। तो इसको फ्रेंड्स चलाते हुए हम इसको भून लेते हैं। और ये जो है कितना अच्छा कलर इसका दिख रहा है फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस बनेगा ये।
तो फ्रेंड्स इसको चलाते हुए हम इसको भून लेते हैं। तो यहाँ हमारा जो है कलर कितना बढ़िया आया है तो इसको चलाते हुए इसको हम लगातार चलाएँगे। और फ्रेंड्स जो हम रखे थे दालचीनी और स्टार तो उसको भी इसमें ऐड कर देंगे। और आप डाल भी सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है। अब हम डाल दिए हैं इसमें, आप डाल भी सकते हो, नहीं भी डाल सकते हो। वैसे इसका फ्लेवर अच्छे से निकल गया है उसमें। तो हम इसको अच्छे से चलाएँगे पहले। और फ्रेंड्स इसमें आपको गाढ़ी ग्रेवी बनानी है कि पतली बनानी है, उसके हिसाब से थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिएगा। और हमको बहुत ज़्यादा मतलब पतला नहीं बनाना है तो मैं थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर दी हूँ फ्रेंड्स। और आप देख सकते हो कितना अच्छा पीछे से कोटिंग आ रहा है। उसी तरह जो करची पर कोटिंग आ रहा है ना, उसी तरह का होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं ठीक लगता है। तो इसमें हम पानी डाल दिए हैं अपने ज़रूरत के हिसाब से, आप भी जैसा डालना हो वैसा डाल लीजिएगा। और इसमें मैं नमक थोड़ा कम डाली थी फ्रेंड्स तो अब उसमें थोड़ा सा और नमक डाल देती हूँ, टेस्ट अकॉर्डिंग हो जाएगा। और इसको हम अच्छे से कुक कर लेते हैं, कम से कम दो मिनट इसको कुक कर लेते हैं। जो मैं पानी डाली हूँ तो इसको दो मिनट के लिए कुक कर लेते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ मेरा जो है मसाला बहुत अच्छे से कुक हो गया है, तो हम इसको अब सर्व करके आपको दिखाएंगे फ्रेंड्स। मेरा मसाला जो है बहुत अच्छे से कुक हो गया है। तो फ्रेंड्स इसको हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और आपको सर्व करके दिखाएंगे। और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस बनेगा फ्रेंड्स। और मैं इसमें जो कोफ्ता है अलग से जैसे रेस्टोरेंट पे सर्व करते हैं उसी तरह से सर्व करूँगी, इसमें ऐड नहीं करूँगी। तो यहाँ मैंने सर्विंग प्लेट ले लिया है फ्रेंड्स और इसमें कोफ्ते रख करके ऊपर से मैं ग्रेवी है जो इसको हम डालेंगे और इसमें ग्रेवी ऐड करेंगे। और फ्रेंड्स मैं पहले से ही जैसे रेस्टोरेंट में लाल तेल में जो है लाल मिर्च डाल देते हैं और ऊपर से डेकोरेट करते हैं, उसी तरह मैं बना कर रखी थी। जो गरम तेल में जो है लाल मिर्च पाउडर को डाल करके बनाई थी, तो उस पर से इस पर डेकोरेट करेंगे। तो यहाँ हमने उससे थोड़ा थोड़ा ऊपर से डेकोरेट कर देती हूँ। इसी तरह फ्रेंड्स रेस्टोरेंट में डेकोरेट करते हैं और देखने में भी बहुत टेस्टी लगता है, खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है, एकदम मलाई कोफ्ता जैसा लगेगा फ्रेंड्स, इतना टेस्टी लगता है खाने में। तो यहाँ ऊपर से हमने डेकोरेट कर दिया है फ्रेंड्स। और यहाँ आप देख सकते हो फ्रेंड्स कितना टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस कोफ्ता हमारा जो नारियल का कोफ्ता है तैयार हो गया है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है फ्रेंड्स। और एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा, बहुत खाने में टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स आपको कट करके हम दिखाते हैं कि कितना सॉफ्ट जो है कोफ्ता बना हुआ है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स क्या है ना कि वीडियो शूट कर रही थी तो कुछ प्रॉब्लम हो गया था, इसे मैं कट करके दिखा नहीं पाई, तो फिर से कट करके दिखा रही हूँ।
तो यहाँ हमने जो है आप देख सकते हो फ्रेंड्स, मैं कट करके दिखा रही हूँ कितना मुलायम और कितना इतना सॉफ्ट बना हुआ है फ्रेंड्स ये खा और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लग रहा था। हमारे परिवार के लोग जब खाए तो बोल रहे थे कि कितना टेस्टी बना हुआ है। तो अगर आप इस तरीके से कोफ्ते बनाओगे फ्रेंड्स तो अंगुलियाँ चाट के खाते रह जाओगे, बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो फ्रेंड्स कोफ्ते का वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स कि मेरा कोफ्ता आप लोग को कैसा लगा। तो अगले रेसिपी के साथ आएंगे, तब तक के लिए thank you, take care friends.